आप कहीं से आते हैं और आपका फ़ोन डिस्चार्ज रहता है, आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगाते हैं और लगाने के बाद आप देखते हैं कि स्क्रीन के ऊपर चार्जिंग शो कर रही है, लेकिन जब आप एक घंटे के बाद या दो घंटे के बाद आके देखते हैं अपने फ़ोन के चार्जिंग को, तो आपको दिखता कुछ भी नहीं है कि कोई भी परसेंटेज चार्ज नहीं हुआ है। उस समय आपका दिमाग खराब हो जाता है कि मेरे फ़ोन के अंदर क्या हो गया है और आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो के अंदर जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूं, इस टिप से आपके फ़ोन का बिल्कुल प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। आपको भी पता है कि मोबाइल फ़ोन का जो बैटरी है उसका हार्ट है। अगर बैटरी चार्ज नहीं होगी तो ये फ़ोन आपके लिए डब्बा है, कोई काम का नहीं है। इसलिए अपने बैटरी के बारे में आपको जानकारी अच्छे से होनी चाहिए कि आपकी बैटरी क्यों नहीं चार्ज हो रही है। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको जो तरीका बताएंगे उससे आपकी बैटरी का प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो जाएगा और आप इसको ठीक कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो को जरूर अंत तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। अब देखिए इसमें दो केस होता है दोस्तों, इन दोनों केस को आपको समझना होगा। एक तो देखिए यहाँ पे जैसे कि अभी चार्जिंग शो कर रहा है, ये चार्जिंग का आइकन दिखा रहा है कि ये चार्जिंग है और यहाँ पे परसेंटेज लिखा हुआ है। ये फोन भी मैं आपको बता दूं, ये मेरा वीवो का फोन है, लेकिन ये भी कभी चार्ज नहीं होता है। बिल्कुल दस परसेंट से मैं इसको चार घंटा भी लगा के छोड़ देता हूं, फिर भी चार्ज नहीं होता है कुछ भी। तो मैं इसको कैसे ठीक करता और यह प्रॉब्लम क्यों आता है मैं आपको बता रहा हूं और कैसे ठीक करना है। तो देखिए सबसे पहली बात, पहला केस ये है कि अगर आप चार्जिंग में लगा करके और अपने फ़ोन को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे कि मैं आपको बता दूं हॉट स्पॉट ऑन कर रखा है आपने, या उस पर गेम खेल रहे हैं, या और भी बहुत सारा एप्लीकेशन को रन कर रहे हैं, तो उस केस में आपका क्या होता है कि जो चार्जिंग का रेट होता है और जो डिस्चार्जिंग का रेट होता है, तो डिस्चार्ज के लिए आपने ज़्यादा करंट यूज कर रहे हैं और चार्जिंग जितना पहुंचना चाहिए करंट बैटरी तक वो पहुंच ही नहीं पाती है, उल्टे बैटरी से और करंट उसको ड्रॉन करना पड़ता है और करंट निकलता है। तो इस केस में आपका कोई भी बैटरी चार्ज नहीं होती है। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूं, यहाँ पे मैं खुद इसको हॉट स्पॉट चला रहा हूं और आपके सामने दिखा रहा हूं, इसलिए इस केस में मेरे साथ जब होता है तो ये परसेंटेज चार्ज नहीं करता है। देख रहे हैं आप, हमने हॉट स्पॉट इसका ऑन करके रखा है। तो इस चीज़ को आप पता कर सकते हैं। कैसे पता करेंगे, तो आप सेटिंग के अंदर ही देखिए, मैं सेटिंग के अंदर हूं और यहाँ पे आपको जाना है अपने बैटरी के सेटिंग के अंदर। यहाँ पे देखिए ये जो बैटरी है इसके अंदर जाएंगे और अंदर जाने के बाद यहाँ पे पावर कंजम्पशन रैंकिंग और कौन सा ऐप आपका सबसे ज़्यादा अभी के डेट में खा रहा है बैटरी को, तो वो दिखाएगा। तो देखिए यहाँ पे वाईफाई सर्विस जो हॉटस्पॉट हमने ऑन करके रखा है उसी का दिखा रहा है कि 64% ये बैटरी हमारा खा रहा है। तो इसी तरह से जब हम इसको हॉटस्पॉट पे बहुत ज़्यादा लगा करके रखते हैं और फिर हम चार्जिंग में भी लगा के रखते हैं तो उस केस में आपकी बैटरी तक उतना चार्ज नहीं पहुंचता है और आपकी बैटरी का कोई परसेंटेज बढ़ता नहीं है। तो इसके लिए आपको घबराना नहीं है, बस आपको ये करना है कि उस जो भी एप्लीकेशन आप चला रहे होंगे उन एप्लीकेशन को आपको बंद कर देना है और फिर आप अपने नॉर्मल तरीके से उसको सिर्फ चार्ज में लगा करके छोड़ेंगे आपका फ़ोन, तो वो चार्ज होगा और आपका बिल्कुल चार्ज हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दिक्कत तो तब है दोस्तों जब आप अगर कोई भी एप्लीकेशन को और हेवी कोई भी ऐप को यूज नहीं कर रहे हैं, डिस्चार्जिंग का कंजम्पशन नहीं कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आपका फ़ोन आपने सिर्फ चार्ज में लगाया है उसको और चार्ज हो ही नहीं रहा है, तो इसको कैसे ठीक करेंगे, इसमें क्या प्रॉब्लम है, तो चलिए इसके लिए हम आपको बता रहे हैं। और जो तरीका बता रहे हैं ये टेस्टेड तरीका है, हमने इसको टेस्ट किया है, इसलिए ये 100% आपको ठीक करेगा। तो हमने इसको ट्राई किया है सैमसंग के फोन के ऊपर, सैमसंग गैलेक्सी फोन के ऊपर। आप सैमसंग का कोई भी मॉडल ले लीजिए, लेकिन वो अगर फोन आपका सैमसंग का है और वो चार्जिंग स्टॉप कर दिया है, बिल्कुल चार्ज शो नहीं कर रहा है, कोई परसेंटेज बैटरी की नहीं बढ़ रही है, आपको चार्जिंग का आइकन दिखाएगा लेकिन चार्ज नहीं हो रही है, बैटरी की परसेंटेज नहीं बढ़ रही है, तो अब आपको इसको कैसे ठीक करना है सैमसंग फोन के लिए। हमने दूसरे एंड्रॉयड स्मार्टफोन के ऊपर इसको टेस्ट नहीं किया है, आप चाहें तो इसको दूसरे एंड्रॉयड स्मार्टफोन के ऊपर भी ये तरीके को, टिप्स को आजमा सकते हैं, लेकिन हम जो किए हैं वो सैमसंग पे किए हैं। तो चलिए सैमसंग वाले फ़ोन पे आपको इसको कैसे ठीक करना है, तो आपके फ़ोन के अंदर यहाँ पे दो बटन होती है, एक वॉल्यूम अप की बटन होती है, एक वॉल्यूम डाउन की बटन होती है और एक यहाँ पे पावर की बटन होती है। तो अब आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे क्या करना है। सैमसंग का फ़ोन होगा तो आपको पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन, याद रखिए डाउन बटन और पावर बटन, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करना है और चार्जिंग को यहाँ पे कनेक्ट कर देना है, एक साथ होना चाहिए। यहाँ पे पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन एक साथ प्रेस हुआ, उसके बाद चार्जिंग में इसको लगा दीजिए तुरंत। जैसे ही लगाएंगे तो यहाँ पे सैमसंग का लोगो अपीयर होगा और देखेंगे जो भी ब्रांड होगा वो सैमसंग लेकर के यहाँ पे लोगो आएगा स्क्रीन के ऊपर। एक बार आएगा, आपको छोड़ देना है, उसको आने देना है, फिर से आपको प्रेस करके ही रखना है, दोबारा आएगा लोगो, फिर भी आपको प्रेस करके ही रखना है और उसके बाद आप देखेंगे 10 सेकंड आपको और प्रेस करके रखना है, उसके बाद आपको छोड़ देना है, दोनों बटन को यहाँ पे छोड़ देना है।
और चार्जिंग में लगे रहने देना है। तो उसके बाद देखेंगे आप कि आपके स्क्रीन के ऊपर ऑटोमेटिकली अब जो परसेंटेज शो नहीं कर रहा था बैटरी का, वो परसेंटेज शो करने लगेगा स्क्रीन के ऊपर और वहां से आपको दिखाएगा 10 परसेंट, बीस परसेंट चार्ज है या कितना परसेंट चार्ज है। तो वहां से आपकी सिंक हो जाएगी और वहां से परसेंटेज शो करना शुरू कर देगा बैटरी का। अब आपको इसके बाद क्या करना है उसको भी ध्यान से सुन लीजिए। यहाँ पे अब जो वॉल्यूम अप बटन है उस बटन को वॉल्यूम अप बटन, ऊपर वाली बटन और पावर बटन, इन दोनों बटन को फिर से आपको एक साथ प्रेस करना है। और प्रेस करने के बाद आपका फोन का फिर वही हालात होगा, वहीं पे लोगो आएगा आपके स्क्रीन के ऊपर, आने दीजिए उस लोगो को। और उसके बाद से आपको यहाँ पे स्क्रीन के जब लोगो आएगा उसी के साथ स्क्रीन के ऊपर ही आपको एक रीबूट का ऑप्शन दिखाई देगा। तो अब आपको क्या करना है, अपने फोन को रीबूट कर देना है सिर्फ एक बार। रीबूट कैसे होगा, जब पावर की एक बार जब बटन को प्रेस कर देंगे तो आपका फोन रीबूट हो जाएगा। रीबूट होने के बाद अब आप इसको चार्ज में लगा करके दो घंटा छोड़ दीजिए आराम से, वो फुल्ली चार्ज होगा और आपकी बैटरी का परसेंटेज भी बताएगा। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन के बैटरी का जो भी प्रॉब्लम है, जो चार्ज नहीं हो रहा था और जो परसेंटेज शो नहीं कर रहा था, उसको आप यहाँ पे ठीक कर लेंगे। दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि सैमसंग का जिसका भी फ़ोन ठीक होगा वो ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएंगे, तो हमें पता चलेगा कि हम आपके लिए जो वीडियो बना रहे हैं वो वीडियो आप उससे फ़ायदा उठा रहे हैं। और साथ ही साथ आप इसको दूसरे फ़ोन के ऊपर भी ट्राई कीजिए, अगर हो जाता है तो वो भी कमेंट्स में हमें बताइए। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि इस वीडियो का इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। तो इस वीडियो के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप अपनी सवाल को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारा ये दूसरा चैनल है क्रिप्टो ट्रेडिंग, अगर आपको क्रिप्टो में थोड़ा भी इंटरेस्ट है तो आप यहाँ पे ट्रेडिंग और क्रिप्टो कॉइन के बारे में यहाँ पे जानकारी ले सकते हैं और आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके इसकी वीडियो को देख सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप तुरंत कर लीजिए, इसलिए कि हम अपने चैनल के ऊपर आपको सही जानकारी देते हैं। तो दोस्तों अभी तक के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना।